तमिलनाडु के कुन्नूर में बुधवार दोपहर को हुए हेलीकॉप्टर हादसे में देश के पहले chief of defence staff general Rawat और उनकी पत्नी madhulika rawat समेत 11 अन्य सहयोगियों की मौत हो गई। जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी की मौत के बाद पूरा देश उनकी दोनों बेटियों के साथ इस दुख में खड़ा है। देश भर के लोग अपनी संवेदना व्यक्त कर रहे हैं। दरअसल जनरल बिपिन रावत और उनकी पत्नी madhulika rawat के निधन के बाद अब उनके परिवार में उनकी दोनों बेटियां हैं। जनरल रावत की बड़ी बेटी का नाम कीर्तिका है। कीर्तिका की शादी हो चुकी है और फिलहाल वो मुंबई में रहती हैं। छोटी बेटी का नाम तारिणी है, जो दिल्ली हाईकोर्ट में वकील के तौर पर प्रैक्टिस कर रही हैं। सार्वजनिक तौर पर bipin rawat की बेटियों के बारे में बेहद कम जानकारी है, लेकिन अब उनकी कुछ तस्वीरें जरूर सामने आई हैं। जनरल बिपिन रावत के दिल में पैतृक प्रदेश उत्तराखंड के लिए विशेष प्रेम था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने रिटायरमेंट के बाद दिल्ली में रहने के बजाय देहरादून में बसने की तैयारी कर रखी थी, जहां उनका पूरा बचपन बीता था। bipin rawat ने देहरादून में बसने के लिए हाल ही में एक महीने पहले ही देहरादून में प्रेमनगर के पास जंगलों के बीच खूबसूरत वादियों में अपना आशियाना बनवाना भी शुरू किया था। जनरल रावत के पिता लक्ष्मण सिंह लेफ्टिनेंट जनरल के पद से रिटायर हुए। वहीं उनकी मां प्रदेश के उत्तरकाशी की रहने वाली थीं, जो पूर्व विधायक किशन सिंह परमार की बेटी थीं। जनरल बिपिन रावत की पत्नी madhulika rawat army wives welfare association की अध्यक्ष थीं और शहीदों के आश्रितों की भलाई के अभियान में सक्रिय रहती थीं। General Rawat Saint Edward school Shimla और राष्ट्रीय रक्षा अकादमी खड़कसला के पूर्व छात्र थे। उन्होंने एनडीए से सेना में एंट्री ली थी। वे 1978 में सेना में शामिल हुए थे। उनके उत्कृष्ट कार्यों के लिए उन्हें परम विशिष्ट सेवा मेडल, अति विशिष्ट सेवा मेडल, युद्ध सेवा मेडल, सेना मेडल, विशिष्ट सेवा मेडल आदि सम्मानों से नवाजा जा चुका है।